हेलो एफ्रिवान कैसे हो आप सब गाइस आज की जो मारी क्लेक्शन है इस क्लेक्शन में मैं आप लोगों के लिए दुपट्टे के डिजाइन लेकी है हूँ कि आप लोग किस तरह का दुपट्टा कौन से सूट के साथ है जो केरी कर सकते हो अपकी लोग के जो बहुत ही स्ट बहुत ही प्यारे लगती है अगर थोड़ा आप हैवी दुपट्टा लेना चाहते हो तो हैवी दुपट्टा भी आप डिजाइन करवा सकते हो गोठा लगा करके नेक्स्ट आप इस तरह का दुपट्टा भी ले सकते हो वाइट कलर के सूट के साथ पिंक कलर का के साथ आप दोपटा केरी कार सकते हुए वला नेक्स्ट अगर आप नेट का सूट बनाते हो इस तरह नेट की शल्ट बनाती हो तो आप उसके साथ जो प्लेंच शिफोन का दपटा ले सकते हो तो यहां पराव आप वाइट कलर के जो ट्राउसर पैंच सूट के साथ आप अगर का जो प्लेन सूट है लिजा करके बिना सकते हो तो इस जरी का भी आपका यो सूट है बहुत ही स्ट्राइलिश बट जाएगा नेक्स्ट अगर आप इस तरे का फ्रॉट सूट बनाते हो चूडीदार की साथ तो उसके साथ जो इसली का दपटा ले शकते हो इस तेरी के पट्टे जो relatively आपको शॉप से मिल जाते है जो प्लेज ए आपको मिल जाते तो आप लोग का जो बटीक से इंबरोइडरी करवा करके जा फिर पेंट करवा कर आप अपने दप्टे को रैडी करवा सकते हो अगर आप इस तरह का जो है फ्रॉग के साथ प्लाजो सूट बनाते हो तो आप ठीक से है जो से इंब्रोडी करवा करके रैडी कर सकते हो अगर आप अपने सूट को सिंपल और स्टाइलिश लुक रखना चाहते हो तो आप उसके साथ है जो इस तरह का प्लेन शिफोन का दपट्टा कर सकते हो और जे वाला कंट्रास्ट अब बहुत ही प्यार है गाईस तो नेक्स्ट आप इस तरह फुलकारी भी कर सकते हो अपने सूट के साथ अगर आप डारक कलर का सूट बनाते हो जैनि कि रैडट कलर का जहांपर सूट बनाया गया है तो आप इस तरह जो फिलकारी वाली अम्बरॉइडरी है, सलवार पर और अपनी शल्ट के गीरे पर करवा सकते हो तो उसे तरह का जो डिजाइनर है फुलकारी वाला दपट्टा केरी कर सकते हो जैसे के जहाँ पर पिंक कलर का सूट है अगर आप चाहें तो सलवार सूट बना सकते हो या प्लाजो सूट बना सकते हो फ्रॉक सूट बना सकते हो चूड़ीदार के साथ तो उसके साथ है जो इस तरह की लाइट कलर की फुलकारी केरी कर सकते हो इस तरह की फुलकारी है जो का पट्टा ले सकती हो थाइंक यू सो मच गाइस फिर मिलेंगे अगली नएक लेक्शन में